नमस्कार, मैं Suman shri, स्वागत आप सभी का Education चैनल में। जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा होगा कि हम REET level-2 की SST को पढ़ने जा रहे हैं। REET सिलेक्शन के लिए माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जो बुक्स हैं सिक्स क्लास से लेकर के और टेंथ क्लास की जो बुक्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट होगी। और इसमें भी हम सबसे पहले सिक्स क्लास की जो बुक्स है उसके बारे में हम बात करेंगे। और आज का जो हमारा पहला जो लेसन है वो भूगोल का है और इस लेसन में जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं उनको मैंने इसमें शामिल किया है। और इसमें बहुत सारे ऐसे फैक्ट हैं जो मैंने आपके लिए निकाले हैं और आशा है कि आपको यह Topic जो है वो पसंद आएगा। तो आइए हम शुरुआत करते हैं इस लेसन की। सबसे पहला जो लेसन है वो ब्रह्मांड है। इसके बारे में हम बात करेंगे, अंतरिक्ष क्या है, तारे क्या हैं और उसमें कौन-कौन से नामों को जाना जाता है, तारों के समूह को किस नाम से जाना जाता है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर मैंने जितने भी फैक्ट जो हैं वो उनको रेड पेन से लिखा गया है, साथ ही साथ इनकी अंडरलाइन भी की है, तो आपको अच्छा लगेगा और आप इसके बारे में बहुत रोचक जानकारियाँ प्राप्त करेंगे। अच्छा लेसन है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि पृथ्वी के चारों ओर अनंत अंतरिक्ष व्याप्त है। आप जानते हैं अंतरिक्ष क्या है। इसी तरह से तारों के विभिन्न समूह को तारामंडल या नक्षत्र मंडल या अन्य कई नामों से जाना जाता है। तारों के विभिन्न समूह को आप देखते हैं, इन्हें देखते हुए हम इतने बड़े हुए हैं, तो आप इसके बारे में भी जानते हैं। अगला जो है वो है कि तारों के समूह को अलग-अलग देशों में उनकी मान्यताओं और उनके समूह के आधार पर अलग-अलग नाम दिए गए हैं। अगर मैं भारत की बात करूं तो आपने देखा होगा इससे संबंधित जो सात तारों के समूह को सप्तऋषि मंडल के नाम से जाना जाता है। बड़ी रोचक कहानी है, इसके बारे में कभी आपने सुनी हो तो। प्राचीन मान्यता के अनुसार ये सात जो तारे हैं वो महान ज्ञानी ऋषि हैं जो अपने अलौकिक ज्ञान से पृथ्वी को आलोकित करते हैं। भारत के कई भागों में तारों के समूह में सम्मिलित चार तारों को चारपाई कहते हैं। इसी तरह से अगर आप अलग-अलग देशों की बात करेंगे तो उसमें अलग-अलग देशों में अलग-अलग नाम दिए गए हैं। जैसे कि चार तारों को भारत में चारपाई कहते हैं तो फ्रांस में इसे सॉसपैन कहते हैं, ब्रिटेन में इसे खेत जुताई वाला हल और यूनान में इसे स्मॉल बियर के नाम से जाना जाता है। जैसा कि आपने देखा होगा कि यूनान में इसे स्मॉल बियर के नाम से जानते हैं, जो अरसा मेजर या ग्रेट बियर का भाग होता है। हम तारों के बारे में बात कर रहे थे, तारे के तारों के समूह के बारे में बात कर रहे थे। इसी तरह से इन तारों के समूह में उन्हें जिस प्रकार की पशु की या पक्षी की आकृति नजर आती है, उस तारा समूह को उसी पक्षी अथवा पक्षी के नाम पर उसको उसका जो नाम है वो रख दिया जाता है।
रात्रि के समय लोग तारों की स्थिति से दिशाओं का निर्धारण करते थे। तो आपने देखा होगा जो हमारे जो पूर्वज हैं, जो पुराने लोग हैं, कई बार आपने उनसे अगर पूछेंगे आप तो उन तारों की स्थिति को देख करके वो दिशाओं का निर्धारण करते हैं, उनके बारे में बताते हैं। कभी आपने अपने बड़े जो बुजुर्ग हैं उनसे भी सुना होगा कि तारों से जो स्थिति है, दिशाओं की जो स्थिति है उससे ज्ञात किया जा सकता है। जैसे कि सूर्य की रोशनी, ढलती हुई रोशनी को देखकर वो समय बता सकते हैं कि समय कितना आ, समय हुआ है, कौन सा पहर चल रहा है। तो इस तरह से इसमें बताया गया है कि रात्रि के समय जो लोग हैं वो तारों की स्थिति से दिशाओं का निर्धारण कर लेते थे। अगला जो है वो है ध्रुव तारा। ध्रुव तारा तारे से उत्तर दिशा का सटीक निर्धारण किया जाता रहा है। ये भी एक अच्छा प्रश्न बनता है कि, कि ऐसा कौन सा तारा है जिससे कि उत्तर दिशा का सटीक निर्धारण होता है, तो वो ध्रुव तारा है। इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने इसे अंडरलाइन कर दिया है। ध्रुव तारा हमेशा एक ही स्थान पर स्थिर रहता है और पोल स्टार को हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार ध्रुव तारा कहा जाता है। इंपॉर्टेंट जो लाइनें हैं उसके नीचे मैंने अंडरलाइन की है। अब आता है कि ध्रुव का जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या है, वो उसका अर्थ होता है अटल या स्थिर। आपने देखा होगा तारे, ग्रह, धूमकेतु, उपग्रह, पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा आदि जिसमें ये सब शामिल होते हैं वो खगोलीय पिंड कहलाते हैं। बात करते हैं कि तारे तारे जो होते हैं वो विशाल और अति गर्म गैसीय पिंड होते हैं। तारे जो हैं वो हाइड्रोजन एवं हीलियम के सम्मिश्रण से बने होते हैं जो अत्यधिक ऊष्मा और ऊर्जा विकृत करते हैं। तो आप जानते होंगे तारों के बारे में, जो तारे जो रात को दिखाई देते हैं वो किससे बने होते हैं, हाइड्रोजन और हीलियम के मिश्रण से ये बने हुए होते हैं। विशाल होते हैं और अति गर्म गैसीय पिंड भी होते हैं। ऊर्जा जो है इसमें से निकलती है, ऊष्मा ये देते हैं। तो इनके बारे में हमने जानकारी प्राप्त की है। अगला जो पॉइंट है वो है सूर्य। सूर्य जिसको आप सभी जानते हैं, हम सभी जानते हैं, रोशनी देने वाला है और इसके बिना संसार में कहीं पर भी उजाला नहीं होता। तो उसके बारे में बताया गया है इस लेसन के अंदर कि सूर्य जो है वो वास्तव में एक तारा है। तारों की ही तरह सभी खगोलीय पिंड गैसीय नहीं होते हैं। कुछ पिंड जो होते हैं वो ठोस पदार्थ के बने होते हैं, तो कुछ द्रव्य और कुछ गैसीय पदार्थों से बने हैं। कुछ पिंड स्वयं चमकदार हैं और कुछ जो है दूसरों के, दूसरे पिंड के प्रकाश से भी चमकते हैं।
इसी प्रकार से बताया गया है कि सभी ग्रह और उपग्रह सूर्य के प्रकाश से चमकते हैं। देखिए, जब भी हम जानते हैं कि सूर्य की अगर रोशनी ना हो तो चाहे वो कोई ग्रह हो चाहे उपग्रह हो, उस उसमें प्रकाश नहीं होता। अगर प्रकाश नहीं पहुंचेगा तो दिखाई नहीं देंगे, चमकेंगे भी नहीं। तो इस प्रकार से जो सूर्य है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, उसके बारे में यहाँ पे लेसन में बताया गया है। और आगे बताया गया है कि आकाशीय और खगोलीय पिंड अनंत आसमान में बिखरे हुए होते हैं और इस असीम आसमान को कहा गया है अंतरिक्ष। अंतरिक्ष का विस्तार जो है वो असीमित है और इसी में है हमारा ब्रह्मांड, और हमारा जो आज का जो लेसन है वो भी ब्रह्मांड है। तो अंतरिक्ष का जो विस्तार है वो कैसा है, असीमित है और इसी में हमारा ब्रह्मांड है। अंतरिक्ष के अनंत फैलाव में खगोलीय पिंडों के असंख्य समूह भी इसी के अंदर पाए जाते हैं। अंतरिक्ष में क्या होता है और ये किस तरह से इसके अंदर परिवर्तन होता है, क्या-क्या चीजें होती है, वो देखा आपने कि अंतरिक्ष का जो अनंत फैलाव है उसमें खगोलीय पिंडों के असंख्य समूह जो है होते हैं। विभिन्न तारों, तारों के मध्य गैसों और धूल कणों का जो जमाव है वो गुरुत्वाकर्षण के कारण एक दूसरे से बंधा है और उसे आकाश गंगा कहा जाता है, जो लाखों प्रकाश वर्ष की लंबाई और चौड़ाई में फैला हुआ है। तो इस तरह से ये जो इम्पोर्टेंट फैक्ट थे ब्रह्मांड से संबंधित, उसके बारे में हमने बात की है। अगला जो पॉइंट है वो है अनगिनत आकाश गंगाओं के समूह को ब्रह्मांड कहते हैं। अगला, तारों के छोटे समूह को नक्षत्र मंडल कहते हैं, यानी कि तारों के जो छोटे-छोटे समूह होते हैं जिन्हें हम देखते हैं, कभी आपने अगर रात को आसमान को देखा हो, उसमें बहुत सारे छोटे-छोटे से तारे जो हैं वो चमकते हुए से हमें दिखाई देते हैं, तो उन्हें कहते हैं हम नक्षत्र मंडल। लाखों नक्षत्र मंडल और जिन तारों के मध्य गैसों का धूल कणों से जो है आकाश गंगाओं का निर्माण होता है, गैलेक्सी जिसे कहते हैं, और विभिन्न नक्षत्र मंडलों के अंदर तारकीय मंडल स्थित है, और जैसे कि हमारा सौर मंडल है। अगला जो है वो है कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित एक सिद्धांत माना गया है कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति संबंधी सर्वमान्य जो सिद्धांत है वो बिग बैंग का सिद्धांत है। और ऐसा कहा जाता है कि 13.7 अरब वर्ष पहले एक बेहद प्रभावशाली जो विस्फोट हुआ जिसे नाम दिया गया था बिग बैंग। विस्फोट के बाद में ब्रह्मांड और खगोलीय पिंडों की उत्पत्ति हुई। ऐसा कहा जाता है कि उसके बाद से ब्रह्मांड बना और वो जो विस्फोट हुआ था प्रभावशाली, उसके बाद में जो खगोलीय पिंडों की उत्पत्ति हुई, ब्रह्मांड बना, उसके बाद में उससे इसकी उत्पत्ति मानी जाती है। अब यहाँ पर है कि ब्रह्मांड क्या है, यानी ब्रह्मांड किससे मिलकर के बना है। तो ब्रह्मांड जो है वो अनेक अनेकानेक यानी अनेक आकाश गंगाओं से मिलकर के बना है। इसी तरह से पृथ्वी सहित सौर परिवार मंदाकिनी या यूं कह लीजिए ऐरावत पथ आकाश गंगा में स्थित होता है। प्राचीन समय में भारत में इसकी जो परिकल्पना है वो आसमान में प्रकाश की नदी से की गई है। तो ये इसमें बताया गया है इसमें Topic में कि किस तरह से आकाश गंगा बनी, किस तरह से ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई और ब्रह्मांड की उत्पत्ति का जो सर्वमान्य सिद्धांत है उसको क्या नाम दिया गया है और कब एक प्रभावशाली विस्फोट हुआ था और उसके बाद में विस्फोट के बाद में ब्रह्मांड और उसके खगोलीय पिंडों की जो उत्पत्ति होती है वो कैसे होती है। अगला जो पॉइंट है वो है कि तारों के समूह से ही आकाश गंगाओं का निर्माण होता है। पृथ्वी का सबसे निकटतम जो तारा है वो है सूर्य, जो पृथ्वी से लगभग 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। तो तारों के समूह से किसका निर्माण हो रहा है? आकाश गंगाओं का। और बात करें तो पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा क्या है? सूर्य है। अब बात यहाँ होती है कि तारों में क्या रोशनी होती है या आ, वो किसकी चमक से चमकते हैं उसके बारे में। तारों की रोशनी और चमक भी लगभग सूर्य के समान ही है, पर वह सूर्य से अधिक दूर होने के कारण अत्यंत छोटे दिखाई देते हैं। कभी अगर आपने रात को सूर्य जो है तारों को देखा होगा तो उनकी जो रोशनी है वो बहुत छोटी छोटी सी मध्यम सी मतलब टिमटिमाती सी हुई दिखाई देती है। उसका कारण क्या है कि वो हमसे काफी दूर हैं। अगला जो पॉइंट है वो देखें कि विशेष आकृति वाला जो तारा जो हमेशा दिखाई नहीं देता है वह तारा काफी आकर्षक है और निराला है और उसका नाम है क्या है? धूमकेतु या फिर पुच्छल तारा। विशेष आकृति वाला तारा है, इसे जो नाम है वो दिया गया है पुच्छल तारा या फिर धूमकेतु। अब बात यह आती है कि पुच्छल तारा या धूमकेतु की जो रचना होती है, यानी ये कैसे बना होता है, किससे बना होता है, तो इसमें बर्फ होती है, धूल है, छोटी चट्टानें होती है, गैसीय पदार्थ होती है, इन सबसे मिलकर के ये जो पुच्छल तारा है या धूमकेतु जो, जो तारा है, विशेष तारा है, वो बना हुआ होता है। अब बात करें इसकी गति की, गति कैसी होती है इस तारे की, तो इसकी गति जो है वो बहुत तेज होती है। गैसीय पदार्थ इसके अंदर होता है और पूंछ की तरह इसकी संरचना होती है, इसी कारण से इसे पुच्छल तारा या फिर पूंछ वाला तारा कहा जाता है। इसकी एक सबसे अच्छी विशेषता क्या कि धूमकेतु का जो सिर होगा वो तो हमेशा सूर्य की तरफ होगा और उसकी जो पूंछ होती है वो विपरीत दिशा में होती है। अगर मान लीजिए एग्जाम में इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाए कि धूमकेतु का सिर जो है वो किसकी तरफ होता है और पूंछ कहाँ होती है, तो सूर्य की तरफ तो उसका सिर होता है और पूंछ होती है विपरीत दिशा में। मान लीजिए ये पूछ लिया जाए कि इसकी जो संरचना होती है वो किससे बनी हुई होती है, तो ये बर्फ से, धूल से, छोटी चट्टानों से और गैसीय पदार्थों से बनी हुई होती है। तो अच्छी जानकारी है इस लेसन में इसके बारे में। हमने धूमकेतु के बारे में पढ़ा कि इसकी इसका जो सिर होता है वो सूर्य की तरफ होता है और उसकी पूंछ विपरीत दिशा में होती है। अब हम देखते हैं कि धूमकेतु जो है वो सूर्य के चारों ओर एक निश्चित पथ पर परिक्रमा करता है और कभी सूर्य के निकट और कभी उससे बहुत दूर चला जाता है और यह स्थिति एक निश्चित अवधि के बाद होती है। मान लीजिए प्रश्न ये पूछा जाता है कि धूमकेतु एक निश्चित पथ पर परिक्रमा करता है किसकी, तो सूर्य की करता है। क्या इसकी स्थिति कभी सूर्य के निकट और कभी बहुत दूर चली जाती है? तो बिल्कुल हाँ, सही है, और ऐसा एक निश्चित अवधि के बाद ऐसा होता है। अब हम बात करते हैं सबसे चर्चित जो पुच्छल तारा है उसका नाम है हेली, जो प्रति छिहत्तर वर्ष के बाद दिखाई देता है। इसे देखा गया था उन्नीस सौ छियासी में और अब ये पुनः दो हज़ार बासठ में दिखाई देगा। अगर आप चाहें तो इसकी अगली डेट निकाल सकते हैं। दो हज़ार बासठ में अगर छिहत्तर वर्ष और जोड़ दें तो इसके जो अगला जो वर्ष होगा वो कब दिखाई देगा, उसकी जो डेट है वो आ जाएगी। तो सबसे चर, जो चर्चित है पुच्छल तारा वो है हेली, जो प्रति छिहत्तर वर्ष के बाद ये दिखाई देता है। अब बात करते हैं प्रकाश वर्ष। प्रकाश वर्ष जो है वो मापक होता है किसका, दूरी का। प्रश्न इस तरह से पूछे जाते हैं। प्रकाश वर्ष जो है दूरी का मापक है, लेकिन इसका जो उपयोग है वो किसके लिए किया जाता है, तो खगोलीय पिंडों के बीच की दूरी को मापने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने इसकी अंडरलाइन कर दी है। अगला जो पॉइंट है वो है कि एक वर्ष की अवधि में प्रकाश जो है वो करीब तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से जितनी दूरी तक जा सकता है उस दूरी को ही प्रकाश वर्ष कहा जाता है, यानी लाइट ईयर कहा जाता है। और इस तरह से माना जाता है कि एक वर्ष की अवधि में जो प्रकाश है वो तीस जो तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से जितनी दूरी तय कर ले उस दूरी को क्या कहेंगे हम, प्रकाश वर्ष। प्रकाश एक वर्ष में लगभग पचानवे खरब किलोमीटर की दूरी तय करता है और यह जो यही दूरी है वो एक प्रकाश वर्ष कहलाती है। देखिए आज हम ब्रह्मांड के बारे में आज हमने इस Topic को पढ़ा है। ब्रह्मांड पहला लेसन था REET के लिए और सिक्स क्लास का जो हमने बुक ली है काम में उसके बारे में पहला लेसन हमने भूगोल का लिया, उसमें Topic है ब्रह्मांड, उसके बारे में हमने पढ़ा। इस लेसन में जितने भी मतलब काम काम के जो Topic थे, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे वो निकाले थे। अगली जो video होगी उसमें हम इससे के जो क्वेश्चन आंसर होंगे क्वेश्चंस को देखेंगे और आंसर का जवाब जो है आप लोगों को ही देना है।
आपको ये video कैसा लगा, कैसा मेरा ये प्रयास रहा, क्या आप इस को डिटेल के रूप में पढ़ना चाहेंगे, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, काम काम की चीज़ों को लिखा और उसको पढ़ा दिया। अब अगली जो video होगी उसमें हम क्वेश्चंस देखेंगे, उसके बाद में उन क्वेश्चंस का जवाब जो है आपको देना होगा और उसके बाद में हम दूसरे लेसन पर जाएंगे। तो आपको ये वाला जो Topic था जैसा मैंने पढ़ा है वो पसंद आया, अगर पसंद आया है तो आप ज़रूर कमेंट्स करें और अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करें। video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।